दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। आपकी परमानेंट जॉब रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोजीशंस पर वैकेंसी रहने वाली है। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स की तरफ से। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी चालीस साल रहने वाली है। सैलरी यहाँ पर आपको एज पर सेवेंथ सीपीसी के अनुसार लेवल टेन की मिल जाएगी। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति में। टोटल यहाँ पर आपकी पाँच पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है drilling, mining, mechanical, electrical, civil या फिर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर भी आपको लेवल टेन की मिलने वाली है। अगली वैकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति की तरफ से। यहाँ पर आपकी टोटल आठ पोस्टों पर वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है civil इंजीनियरिंग में, आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति की तरफ से। यहाँ पर आपकी साइंटिस्ट बी पोस्ट पर वैकेंसी रहने वाली है। बात कर लेते हैं आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में। तो क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रॉनिक या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है एक अलग डिपार्टमेंट में। टोटल यहाँ पर आपकी आठ पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है mechanical, electrical, chemical, marine, production, industrial, instrumentation, civil या फिर आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग में, या कंप्यूटर साइंस या फिर इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे।
बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहने वाला है। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं तेईस मार्च से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी ग्यारह अप्रैल रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपने बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में और मिनिमम आपके पास इतना एक्सपीरियंस है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।